हेलो फ्रेंड, Priyanka's Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ हरे मटर से बनने वाली मसाला पूड़ी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार होती है। इसे आप नाश्ते के लिए और आपके अगर अगर गेस्ट आ जाएं तो आप उन्हें भी बड़े ही झटपट बना के खिला सकते हैं। ये कचौड़ी से भी ज़्यादा टेस्टी होती है। देखिए इसमें कितनी मज़ेदार स्टफिंग भर के तैयार हुई है और इसे दही के साथ खाने से तो इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो चलिए फ्रेंड, अब इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक कप मटर को छीलकर धोकर ले लिया है और अब इसे हम जार में डालकर ग्राइंड करेंगे। और इसे हमें ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है, इसे मुझे दरदरा ही रहने देना है ताकि इसमें जो टेस्ट आए वो बड़ा ही अच्छा आए। ये देखिए हमारी मटर पिस चुकी है और इसे हम इसी तरीके का पीसेंगे, इससे ज़्यादा नहीं पीसेंगे। चलिए हम गैस की फ्लेम को ऑन कर लेते हैं और उस पर एक पैन को रख देते हैं और पैन को गर्म होने देते हैं। जैसे ही हमारा पैन गर्म होता है हम इसमें दो चम्मच ऑयल डाल देंगे और हमारा ऑयल गर्म हो चुका है और इसी के साथ ही हम इसमें एक चम्मच जीरा डाल देंगे और जैसे ही हमारा जीरा चटकने लगेगा इसमें हम आधा चम्मच सौंफ भी डाल देंगे। और जब ये दोनों हमारे अच्छे से भूनने लगे, ये देखिए हमारे दोनों अच्छे से भून चुके हैं। इसी के साथ हम मिर्ची और अदरक का पेस्ट इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें लहसुन भी मिला सकते हैं, मैंने लहसुन का यूज नहीं किया है। हमारे मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। इसी के साथ हमने जो मटर ली थी अब हम इसमें वो डाल देंगे और चलाते हुए मटर को भून लेंगे। और अब हम इसमें कुछ और मसाले डालेंगे। आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने अनुसार कम ज़्यादा भी ले सकते हैं। और साथ ही हम इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। नमक के बाद ही अब इसमें हम गरम मसाला ऐड कर देंगे और सारे मसालों को चलाते हुए अच्छे से मिलाते हुए भून लेंगे। और ये देखिए जैसे ही हमारी मटर भुनने लगेगी इसमें से खुशबू आने लगेगी और साथ ही इसका हल्का हल्का कलर भी चेंज हो जाएगा। ये देखिए हमारी भुन के तैयार है। सबसे लास्ट में इसमें हम अमचूर पाउडर और धनिया पत्ती डाल देंगे और इसी के साथ हमारी ये स्टफिंग बन के तैयार है। अब इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। हमने हमारी स्टफिंग को ठंडा होने के लिए रख दिया है। चलिए अब इसके हम लिए हम आटा लगा लेते हैं। इसके लिए हमने डेढ़ कप गेहूं का आटा लिया है और अब हम इसमें दो चम्मच कुकिंग ऑयल डाल देंगे। कुकिंग ऑयल डालने से इसकी जो हमारी पूड़ियाँ हैं वो बड़ी ही खस्ता बन के तैयार होंगी। और साथ ही अब हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। नमक हमने पहले भी डाला था, इसलिए हम इस समय इसमें नमक कम ही डालेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए अच्छा सॉफ्ट सा डो लगा के तैयार करेंगे। सॉफ्ट डो हम इसलिए लगाएँगे कि इससे हमारी पूड़ियाँ हैं जो बहुत अच्छी बन के तैयार होंगी। ये देखिए अच्छे से मसलते हुए मैंने इसका सॉफ्ट डो लगा लिया है और चलिए देखिए हमारा सॉफ्ट आटा लग के तैयार है और अब इसे पाँच मिनट तक ढककर हम रख देंगे। आटे को हमने थोड़ी देर के लिए रख दिया है। जब तक हमारी स्टफिंग ठंडी हो चुकी है, इससे हम छोटी छोटी बॉल बना के तैयार कर लेंगे पूड़ियों में भरने के लिए। ये देखिए मैंने इसी तरीके की सारी बॉल बना के तैयार कर ली हैं। जब तक हमने सारी बॉल बना के तैयार की, हमारा आटा सेट हो चुका था। इससे हमने लोइयाँ बना ली हैं। चलिए अब इसे भरना शुरू करते हैं। इसे हमने एक लोई ली है और दोनों हाथों से अच्छे से इसमें जगह बनाते हुए, दबाते हुए और दबाते हुए इसके लिए जगह बना लेंगे और अब इसमें हम एक स्टफिंग की बॉल डाल देंगे और दबाते हुए दोनों हाथों से अच्छे से ऊपर की तरफ़ उठाते हुए इसे बंद कर देंगे और दबा देंगे। और अब इसे हम हल्के हाथों से बेलना शुरू करेंगे। इसे हम हल्के हाथों से ही बेलेंगे क्योंकि इसके अंदर हमने स्टफिंग डाली है। इसे हम ज़्यादा प्रेशर डाल के नहीं बेलेंगे, इसे हम हल्के हल्के हाथों से ही बेलेंगे। और इसकी साइज़ आप अपने अनुसार छोटी या बड़ी रख सकते हैं। ये देखिए मैंने इसे इतना ही बेला है, आप चाहें तो इसे और छोटी या बड़ी भी कर सकते हैं। ये देखिए हमारी पूड़ी बेलकर तैयार हो चुकी है। देखिए कितनी अच्छी बिली है। देखिए अब इसी तरह हम बाकी की भी पूड़ियाँ बेल लेंगे। ये देखिए मैंने इतनी पूड़ी बेल के तैयार कर ली हैं। चलिए पूड़ियाँ तलना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने गैस पर कढ़ाई में ऑयल डाल के गर्म करने के लिए रख दिया है। हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसे हम इसमें पूड़ी डालते हैं। ये देखिए, और जब हम इसमें पूड़ी डालें तब हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमारा ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, हमें मीडियम ही गर्म रखना है क्योंकि हम मीडियम फ्लेम पर ही इन्हें तलेंगे ताकि हमारी पूड़ियाँ अच्छी बन के तैयार होंगी। ये देखिए हमारी पूड़ी कितनी फूली हुई बनके तैयार हुई है और इसे हम चाहें तो और भी क्रिस्प कर सकते हैं। बस मैंने इसे इतना ही क्रिस्प रखा है, आप चाहें तो और भी क्रिस्प कर सकते हैं। और इसी तरह हम बाकी की पूड़ियों को भी तल के तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने इतनी पूड़ियाँ तल के तैयार कर ली हैं और अब इसे हम सर्व कर लेते हैं।
मैंने इसे दही के साथ सर्व किया है। ये दही के साथ बहुत ही अच्छी लगती। आप चाहें तो इसे अचार के साथ, चाय के साथ, किसी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। एंड अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ।